भाई तुम्हें लग रहा है कि 12 साल में तुम्हारे में वो इमोशन आ रहे हैं बॉइफरेंट गल्फरेंट पे तो 12 साल में वो इमोशन उन हार्मोन्स के साथ साथ पावर वाले हार्मोन्स भी आते हैं तुम्हारी बॉड़ी जब तुम्हें एहसास होता है कि तुम्हें फ्य तुम्हारा इंट्रस्स कहां पर है वह फीलिंग करते हैं तब ही तुम जा कि आगे साइंस सलेक्ट करते हो तो हाइट सेलेक्ट करते हो, तुम इतने मैचर हो चुके होते हो, जब तुम boyfriend औग्लफिट के बारे में सूचते हो, तुम अपने career के बारे में भी सोच सकते हो, और उस सारी energy को जो boyfriend औग्लफिट में खडचो ने अमाली है, लगा दो अपने career के अंदर, fitness के अंदर, लगाओ, वो सारी एनरजी जब fitness में या फिर अपने जो चीज तुम करना चाहते हैं उसमें लगा दोगे, channelize कर दोगे, तुम singer बनने हैं तुमारी hobbies में लगा दोगे, मैंने बहुत पार ऐसे बच्ची देखे हैं तो छोटे छोटे से हैं, बहुत अची hobby classes में जाते हैं, singing hobby classes में, dancing कतक सी रहे हैं, you know classical music सीख रहे है, classical dancing सीख रहे हैं, you know भारत अनाट्यम सीख रहे हैं, छोटी-छोटी सी age में चोटी-चोटी बच्चे होते हैं, लड़के ऐसे दिखे हैं चोटी सी age में जिम जाते हैं, बोडी बना रहे हैं, अच्छी बात है, वो क्या कर रहे है, अपनी energy को channelize कर वो energy को लगाओ, ऐसी चीज़ों में जिससे आपका career बनेंगे, एक ऐसी hobby पैदा करो, जो आगे जाके maybe आपकी actual job बन जाए,